हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Israfil Study में। आज हम कक्षा 10 गणित में इस क्वेश्चन को शानदार तरीका से हल करना सीखेंगे। ये क्वेश्चन मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसीलिए इसे अच्छे तरीके से समझिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन है, एक त्रिघात बहुपद ज्ञात करें जिसके शून्यक तीन कमा माइनस एक एवं माइनस दो है। यानी हमें त्रिघात बहुपद ज्ञात करना है जिसके हमें शून्यक दिया है। तो देखिए इसका हल, हमें यहाँ तीन शून्यक दिया है, एक है तीन, दूसरा है माइनस एक, तीसरा है माइनस दो। तो दोस्तों त्रिघात बहुपद के तीन शून्यक होते हैं, एक होता है अल्फा, दूसरा होता है बीटा और तीसरा होता है गामा। ठीक है, तो ये जो तीन है ये अल्फा का मान है, यानी अल्फा बराबर शून्यक है तीन। उसके बाद बीटा बराबर शून्यक है माइनस एक और गामा बराबर शून्यक है माइनस दो। ठीक है, तो ये हो गया त्रिघात बहुपद के तीन शून्यक, अल्फा बराबर तीन, बीटा बराबर माइनस एक, गामा बराबर माइनस दो। अब देखिए दोस्तों, त्रिघात बहुपद का जो सूत्र होता है वो होता है x cube minus alpha plus beta plus gamma गुने एक्स स्क्वायर प्लस अल्फा गुने बीटा प्लस बीटा गुने गामा प्लस गामा गुने अल्फा गुने एक्स प्लस अल्फा गुने बीटा गुने गामा। तो यहाँ हमें सिर्फ तीन शून्यक दिया है, अल्फा बीटा और गामा का मान, लेकिन हमें त्रिघात बहुपद निकालने के लिए alpha plus beta plus gamma निकालना होगा। उसके बाद अल्फा गुने बीटा प्लस बीटा गुने गामा प्लस गामा गुने अल्फा का मान निकालना होगा, फिर अल्फा गुने बीटा गुने गामा का मान निकालना होगा। यानी हमें यहाँ से पहले इस तीन चीज का मान निकालना है, पहले alpha plus beta plus gamma, फिर अल्फा गुने बीटा प्लस बीटा गुने गामा प्लस गामा गुने अल्फा का मान, उसके बाद अल्फा गुने बीटा गुने गामा का मान। तो चलिए पहले हम यहाँ से alpha plus beta plus gamma का मान निकाल लेते हैं। तो यहाँ से लिखेंगे alpha plus beta plus gamma बराबर अल्फा का मान तीन है तो लिखेंगे तीन, फिर प्लस बीटा का मान माइनस एक है तो यहाँ लिखेंगे माइनस एक, फिर प्लस गामा, गामा का मान है माइनस दो तो यहाँ लिखेंगे माइनस दो। तो देखिए लिखेंगे तीन, प्लस से माइनस एक में गुना करेंगे माइनस एक होगा, फिर प्लस से माइनस दो में गुना करेंगे तो माइनस दो होगा। अब देखिए हम लिखेंगे तीन माइनस एक माइनस दो क्या होगा, माइनस तीन होगा। तो जब हम तीन में से तीन घटाएंगे तो क्या होगा, जीरो होगा। तो जीरो जो है वो alpha plus beta plus gamma का मान है। अब हम यहाँ अल्फा गुने बीटा प्लस बीटा गुने गामा प्लस गामा गुने अल्फा का मान निकालेंगे। तो पहले लिखेंगे अल्फा का मान, अल्फा का मान है तीन गुने बीटा का मान है माइनस एक, फिर प्लस बीटा गुने गामा, बीटा का मान है माइनस एक गुने गामा का मान है माइनस दो, फिर लिखेंगे प्लस गामा गुने बीटा, गामा का मान है माइनस दो गुने अल्फा का मान है तीन, तो यहाँ लिखेंगे तीन। चलिए अब इसे हम सरल करेंगे। तीन में माइनस एक से गुना करेंगे माइनस तीन होगा, माइनस एक से माइनस दो में गुना करेंगे तो क्या होगा, प्लस दो होगा, यानी यहाँ होगा प्लस दो। प्लस से माइनस में गुना करेंगे माइनस दो में तीन से गुना करेंगे दो तिया छः। अब देखिए प्लस दो है, दो लिखेंगे, माइनस छः माइनस तीन क्या होगा, प्लस होगा, चिन्ह माइनस का, चिन्ह माइनस छः प्लस तीन नौ, दो में से माइनस नौ करेंगे कितना होगा, माइनस सात होगा। प्लस माइनस माइनस चिन्ह बड़ी संख्या का, तो नौ में से दो घटाएंगे सात, नौ बड़ा है इसीलिए इसका चिन्ह होगा यानी माइनस चिन्ह होगा, तो इसका मान आ गया दोस्तों माइनस सात। अब एक और चीज का मान निकालेंगे जो है अल्फा गुने बीटा गुने गामा का मान। तो लिखेंगे अल्फा, अल्फा है तीन गुने बीटा का मान माइनस एक और गामा का मान है माइनस दो। तो लिखेंगे तीन गुने माइनस एक से माइनस दो में गुना करेंगे तो प्लस दो, तो तीन दूना छः, तो ये है अल्फा गुने बीटा गुने गामा का मान। अब यहाँ लिखेंगे सूत्र से, सूत्र है x cube minus alpha plus beta plus gamma गुने x square plus अल्फा गुने बीटा प्लस बीटा गुने गामा प्लस गामा गुने अल्फा गुने एक्स, फिर प्लस अल्फा गुने बीटा गुने गामा। तो हमने इन सभी का मान निकाल रखा है, तो यहाँ पर बैठा देंगे तो त्रिघात बहुपद निकल कर आ जाएगा। तो यहाँ एक्स क्यूब है तो पहले एक्स क्यूब लिखेंगे, फिर minus alpha plus beta plus gamma है तो इसका मान कितना है, इसका मान है जीरो, तो यहाँ लिखेंगे जीरो, फिर गुने में एक्स स्क्वायर है तो यहाँ गुने एक्स स्क्वायर लिखेंगे, फिर प्लस यहाँ पर अल्फा गुने बीटा प्लस बीटा गुने गामा प्लस गामा गुने अल्फा है तो इसका मान हमने निकाल रखा है कितना है, माइनस सात, तो यहाँ लिखेंगे ब्रैकेट में माइनस सात और गुने में एक्स है तो लिखेंगे एक्स, फिर प्लस अल्फा गुने बीटा गुने गामा तो इसका मान है छः, तो यहाँ लिखेंगे छः। अब इसे सरल करेंगे, लिखेंगे एक्स क्यूब, यहाँ देखिए माइनस जीरो गुने एक्स स्क्वायर है, यानी एक्स स्क्वायर में जीरो से गुना करेंगे तो जीरो होगा, फिर हम एक्स क्यूब में से जीरो घटाएंगे तो एक्स क्यूब होगा। अब इसे और इसे लिख लेंगे, प्लस से माइनस में गुना करेंगे माइनस, सात में एक्स से गुना करेंगे तो सात एक्स होगा, फिर प्लस छः। तो दोस्तों यही होगा हमारा आंसर। ठीक है, यहाँ x का अधिकतम घात कितना है, तीन, तो ये हमारा त्रिघात बहुपद है। तो इस प्रकार हम इसे हल करेंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।